इंग्लिश में कुछ शब्द हैं जैसे की एल्डर आज तक एक्जाम में आ रहा है, सीनियर आज तक एक्जाम में आ रहा है, इसके अलावा कोई शब्द आ नहीं रहा है, बस मैं बोर्ड पे लिख रही हूँ inferior, prior, prefer, rule book में वैसे मिल जाएंगे आपको rule, anterior, posterior दोनों आप ते हैं दस हो गए क्या देखना, total ये दस ही शब्द होते हैं पूरी English में और इसमें interior विलकुल नहीं आता, anterior आता है, interior नहीं आता, अब इस बात पर stress क्यों कर रही हूँ, बड़ी सारी किताबों में ये rule ऐसे लिखा हुआ है, जहां भी I, O, R दिखे ये rule लगेगा, बुक के अंदर लिखा है, बहुत सी बुक्स में लिखा है, अरियन तवली में भी लिखा है, बहुत बड़ा ब्रेंड है वो तो, I, O, R आएगा ना, तो उदर ये rule लगेगा, जबकि I, O, R interior भी है और वहाँ ये rule नहीं लगता, ये rule सिरफ इन शब्दों पर, maximum 10 हैं आपके सामने, इसके अलावा कुछ याद मत रखो, जादा से जादा इन 10 शब्दों पर ये नियम लगेगा, नियम क्या है, ये सारी के सारी comparative डिग्री हैं, कैसे डिग्री हैं, और ऐसी comparative हैं, जो अपने साथ कभी then नहीं यूज करती हमेशा, इन comparative degrees के साथ कभी भी then का इस्तमाल नहीं होगा, हमेशा क्या लगेगा, तू लगेगा, आपको कहना है, he is senior to me, examiner कहेगा, he is senior than me, आपका ध्यान जाना चाहिए, senior then तो होता ही नहीं है, senior to होता है, क्या हम समझ गए, शौर हैं, पकी बात, निशित और भे, question लिख रही हूँ, जिससे पूछोंगी उसने बताना है, मुझे नहीं पता बाग की teachers का काम कैसे चलता है भाई, बिना तुम से पूछे, he is, he is my senior in my class, इसमें कोई गल्ती नहीं है, हमारा examiner हमारे लेता है, मज़े, इसलिए मैं class में ही ले लेती हूँ, तुमारे मज़े, ताकि examiner वा मज़े ना ले पाए, ठीक है, बैठ जाओ, इस sentence में बिटा, senior comparative degree थी नहीं, रूल तो तब लगेगा ना, जब ये शब्द क्या होंगे, comparative degree, इस line में senior शब्द था जरूर, पर sentence के अंदर comparative degree का काम कर ही नहीं रहा था, तो क्या काम कर रहा था और कैसे पता लगी ये काम कर रहा था, ध्यान चे देखो, मैंने hint के तोर पे my लिखा था, अब my जो एंग्लिश में possessive adjective होता है, अभी अभी pronoun में पढ़ा है, अपने कलपर सो, yes or no, और adjective अपने बाद किसे लेते हैं, तो senior शब्द तो यहाँ noun बन गया, adjective तो राई नहीं, adjective होगा तो rule लगेगा ना, noun पर थोड़ी ना rule लग जाएगा, तो senior शब्द यहाँ पर adjective है यह नहीं, senior था noun, इसलिए sentence में कोई गलती नहीं है, समझें हम?